दोस्तों आज की कहानी है बहू क्या तुम अपनी माँ की बात भी नहीं मानती। दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर नया वीडियो। मम्मी जी बहुत दर्द हो रहा, पूजा चिल्लाकर बोली तो कोमल जी दौड़कर आ गई। कुछ नहीं, गर्भावस्था में ये छोटे मोटे दर्द होते रहते, तुम्हारा तो अभी ये हाल है तो बच्चा होने के बाद न जाने क्या होगा। कोमल जी ने बोला तो पूजा का चेहरा उतर गया। मम्मी जी ये दर्द पेट में नहीं पीठ और सिर में हो रहा है, लगता है गैस बन रही है। पूजा बेसन सी परेशान रही, शायद गैस उसके सिर पर चढ़ गई थी। पेट में भी अजीब सा महसूस हो रहा था। अजय भी ऑफिस के काम से टूर पर गए थे। अजय और पूजा की शादी को दो साल हुए थे। पूजा अपनी पहली संतान को जन्म देने वाली थी। उसने डिलीवरी अपनी शहर में करवाने की सोची। पूजा की मां तो बचपन में चल बसी थी। दूसरी मां को पूजा से ज्यादा लगाव नहीं था और उनके बच्चे भी पूजा से खास स्नेह नहीं रखते थे। पूजा की अच्छी किस्मत थी कि अजय ने एक शादी में पूजा को देखा और शादी करने का फैसला किया। पूजा की मां ने दहेज देने से मना कर दिया। अजय ने पूजा से मंदिर में फेरे लेकर सादगी से शादी कर ली। अपने इकलौते बेटे को इस तरह शादी करते देख अजय की मां नाराज हो गई। दो साल वो नाराज रही। जैसे ही पता लगा कि बहू पेट से गांव से सीधे बेटे के घर आ गई और पूजा की देखभाल में लग गई। तुम्हें कहा था कि इस समय घर का खाना ही बेहतर होता है जो कम नमक मिर्च का होता, पर तुम तो मानती नहीं हो। बाजार से तेल मसालेदार तीखा मंगवा कर खा लिया, उसी से गैस बन गई हो। लो ये मेथी दाना और नमक ले लो, आराम मिलेगा। पूजा ने वो खाया और थोड़ी देर बाद उसे आराम मिल गया। अगले दिन पूजा का फिर तीखा खाने का मन हुआ। कोमल जी ने उसे मना किया पर पूजा ने चुपचाप ऑर्डर कर दिया। जब वो शाम को मंदिर गई तब चुपके से खा लिया। रात को फिर पूजा की तबीयत खराब हो गई। पूजा तुम मेरी बात मानती क्यों नहीं हो? इस हालत में शुद्ध और अच्छा खाना घर का खाना ही खाओ, इसमें बच्चा भी स्वस्थ रहेगा और तुम्हें भी तकलीफ नहीं होगी। पूजा को कोमल जी की बात बुरी लग जाती है। जब अजय वापस टूर से आते हैं तो पूजा अपनी सास की शिकायत करती है। वो हर बात पर टोका टोकी करती है, मुझे अपनी मर्जी का खाने।
भी नहीं देती है। मेरा घर है, मेरा पति कमा रहा है, मैं खर्चे कर सकती हूँ। पूजा ने बिना सोचे समझे बोल दिया। पूजा, ये सच है, ये तुम्हारा घर है और तुम्हारे पति की कमाई पर तुम जिस तरह का खाना मंगवा कर खा रही हो वो ठीक नहीं है, ना तो तुम्हारी सेहत के लिए ना ही बच्चे की सेहत के लिए। माँ की कोई बात तुम्हें समझ नहीं आती। इस तरह खाने से ना तुम्हें पोषण मिलेगा और ना ही होने वाले बच्चे को। तुम फल, सलाद और कम मसाले वाला खाना खाओ, माँ तुम्हें मना नहीं करेगी। क्या तुम्हारी अपनी माँ हो तो तुम उनका भी कहना नहीं मानती? वो एक सास की तरह नहीं, माँ की तरह तुम्हारी देखभाल कर रही हैं। माँ समझा सकती हैं तो सास क्यों नहीं? सास को भी तुम्हारी चिंता, होने वाले बच्चे की फिक्र है। तुम माँ की हर बात को नकारात्मक दृष्टिकोण से देख रही हो, उनको सकारात्मक दृष्टिकोण से देखो तो तुम्हें नजर आएगा कि वो तुम्हारा भला ही चाहती है। जैसे ही उनको खबर मिली कि तुम पेट से हो, सब नाराज लगे कि बहू के तो माँ भी नहीं है, मुझे तो माँ और सास दोनों का फर्ज अदा करना होगा। अजय की बातें सुनकर पूजा की नजरें शर्म से झुक गई। उसे अपने व्यवहार पर पछतावा हो रहा था। बहू, तुमसे एक ही बात पूछनी है, क्या तुम अपनी माँ की बात भी नहीं मानती? ये सुनकर पूजा ने माफी मांगी। कोमल जी ने उसे गले लगाकर बहुत सा आशीर्वाद दिया। अब पूजा वो ही खाती पीती थी जो कोमल जी कहती थी। नौवें महीने पूजा ने एक स्वस्थ पूजा, जो संयम तुमने नौ महीने रखा वैसा ही खान पान बच्चे होने के बाद रखना। बच्चा तुम्हारा दूध पिएगा, तुम अच्छा और पौष्टिक खाना खाओगी तो इसे भी पूरे पोषक तत्व मिलेंगे। मैं अब ज़्यादा नहीं रुक सकती हूँ, गांव की खेती बाड़ी संभालनी है। तुम्हारे ससुर जी के जाने के बाद सब मैंने फिर से खड़ा किया, कब तक पड़ोसियों के भरोसे रहूंगी। मम्मी जी, आप यहीं रुक जाइए, पूजा आंख भिगोते हुए बोली। अभी समय है, जब तक हाथ पैर सधरे मैं काम करना चाहती हूँ, फिर तो तुम्हारे पास आना ही है। कोमल जी बहू, बेटे और पोती को आशीर्वाद देकर गांव चली गई। पूजा अपनी माँ समान सास को तब तक देखते रही जब तक वह उनकी नजरों से ओझल नहीं हो गई। सास डांटे समझाए तो बुरा लगता, माँ कुछ कहे तो बेटियां आसानी से मान लेती हैं। सास भी बहू का भला सोचती हैं और कभी कभी बहू को सास की बात भी माननी चाहिए और बुरा नहीं मानना चाहिए।